तुम्हें पता भी नहीं है, पर सालों से Bollywood तुम्हें मूर्ख बनाता हुआ आ रहा है।
साला हिंदुस्तान में जब तक cinema है लोग चूतिया बनते रहेंगे।
गैंग्स ऑफ वासेपुर के रमाधीर सिंह का ये डायलॉग बहुत मजाक में लिया जाता है, पर इसके पीछे कितनी सच्चाई है इसका तुम्हें अंदाजा भी नहीं है। इस चीज पर video बना चुके हैं कि Bollywood कैसे विमेन को ऑब्जेक्टिफाई करता है, लेकिन Bollywood का इन्फ्लुएंस सिर्फ इंडस्ट्री के लोगों पर नहीं, इंडिया में रहने वाले हर एक इंसान पर पड़ा है, बहुत सटली पड़ा है एंड बहुत ज्यादा पड़ा है। एक एग्जाम्पल देते हैं कॉमन सा, तुमने देखे होंगे एक्टर्स और एक्ट्रेसेस जो फेयर एंड लवली type की क्रीमों के ऐड करते थे, उनको क्रिटिसिज्म मिलता था। अगर सॉन्ग राइटर्स चिटी कलाइयां फेयर स्किन के ऊपर गाने लिखते थे तो उनको सरफेस लेवल पर क्रिटिसिज्म मिलता था। लेकिन इसी के साफ नीचे Bollywood का ऑब्सेशन सिर्फ फेयर स्किन से इतना है कि सालों से व्हाइट डांसर्स को Bollywood में बैकग्राउंड में एज ग्लैमर यूज करते हुए आए हैं। It is actually a thing now. अब इतने अवेयरनेस और क्रिटिसिज्म के बाद भी Bollywood आज सुंदरता को सफेद स्किन से एसोसिएट करता है। अब शायद कुछ लोग कहेंगे कि Bollywood वही दिखाता है जो समाज में असली में होता है, एंड हो सकता है वो सही भी हो। जैसे एक बहुत ही पॉपुलर मूवी थी स्पेशल 26, जो इंस्पायर्ड थी एक रियल लाइफ इंसिडेंट से, लेकिन फिर उस मूवी से इंस्पायर होकर ऐसे 10-15 केसेस सामने आए जो इनकम टैक्स ऑफिसर बनके जाके रेड मारते थे और लोगों से पैसे लूट जाते थे।
मंगलवार को चांदनी चौक के लाहौरी गेट के कपड़ा बाजार में एक बार फिर फिल्मी अंदाज में ही रेड पड़ी।
वैसे ही एक और फिक्शनल मूवी बंटी और बबली, जिससे इंस्पायर होकर ऐसे केसेस सामने आए जहां कपल्स एक दूसरे के साथ मिलकर लोगों से पैसे लूटते थे। लेकिन इस तरह का इन्फ्लुएंस तो फिर भी एक बार तक झेला जा सकता है, दिक्कत तब आती है जब ऐसे केसेस सामने आते हैं।
जिसे मारने के लिए आया था उसे मारे बगैर नहीं जाऊंगा।
ये है अश्विनी कश्यप, जिसको एक टिकटॉक विलन के नाम से जाना जाता है। इनके टिकटॉक पर कुछ तेईस हजार फॉलोअर्स थे। इनको एक्टिंग करने का बड़ा शौक था। ये निकिता नाम की एक लड़की से प्यार करते थे और 2002 में रिलेशनशिप में भी थे। लेकिन इनको झटका तब लगता है जब उन्हें पता चलता है कि निकिता की शादी किसी और से तय हो गई है, और फिर खबर आती है कि इन्होंने निकिता को गोली मार दी। ये महाशय कबीर सिंह मूवी के बहुत बड़े फैन थे, उसकी बार बार एडिट्स डाला करते थे अपने सोशल मीडिया पर। एक टिकटॉक में उसने बोला भी था कि अगर तुम मेरी नहीं हो सकती तो किसी और की भी नहीं हो सकती। और ये पता चलता है कि इन महाशय का वो रिलेशनशिप उस लड़की के साथ सिर्फ अपने दिमाग में था। लड़की तो 10 साल से उस गांव में रहती ही नहीं थी जहां पे ये रहते थे, लेकिन सालों साल वो उसे अपना प्यार मानकर स्टॉक करते थे। अब ये तो एक एक्सट्रीम केस है, लेकिन ये अकेला नहीं है। और इस video का मकसद ये भी नहीं है कि Bollywood को कैसी मूवीज बनानी चाहिए और कैसी नहीं, बल्कि तुम्हें यह समझाना है कि उन मूवीज का जो 100 साल से हमारे कल्चर का बहुत बड़ा पार्ट है, जिनको हमेशा से एंटरटेनमेंट को कल्चरल प्रोपगेशन के लिए यूज करा गया है, वो तुम्हारे दिमाग पर, तुम्हारे परिवार पर, तुम्हारे समाज पर कैसे इफेक्ट करता है। कलरिज्म, मिसोजिनी, मैरिज, कैसे जीना चाहिए, क्या पहनना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कहां घूमना चाहिए, इन सब की बात करेंगे। तुम्हारे लिए video देखना जरूरी इसलिए है ताकि तुम्हें पता चले कि ये एंटरटेनमेंट तुम्हारी रोजमर्रा की जिंदगी में कैसे पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट डालता है। एंड ये समझना कि जब हमें पता है कि ये मूवीज असलियत नहीं है तो भी क्यों हम इनके साइकोलॉजिकल इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं। क्या होती है पॉप कल्चर की साइकोलॉजी, कैसे वो तुम्हें इन्फ्लुएंस करता है, और इस video को देखने के बाद तुम्हें ये समझ भी आ जाएगी कि कैसे तुम इससे बच सकते हो। जब तक आए हो तो video को लाइक करो, वरना यूट्यूब इस जरूरी video को लोगों तक पहुंचाएगा नहीं। एंड आओ अब तुम्हें समझाते हैं कि कैसे एंटरटेनमेंट एज अ मीडियम को यूज करा जाता है सबको इन्फ्लुएंस करने के लिए। आगे बढ़ने से पहले ये क्लियर कर देता हूं कि इस video में सेंसिटिव टॉपिक्स वाली बात होगी, लेकिन मूवीज को अभी से नहीं बहुत पहले से लोग प्रोपेगेंडा और कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन फैलाने के लिए यूज करते आ रहे हैं। जब मूवीज एग्जिस्ट नहीं करती थी तो पुराने जमाने में लोग एंटरटेनमेंट के लिए थिएटर्स को देखा करते थे। जैसे एंशिएंट रोम के समय में बहुत बड़ा मीन ऑफ एंटरटेनमेंट होता था लोगों के लिए कोलोसियम में होने वाली लड़ाइयां। यहाँ पर जो ग्लैडिएटर्स होते थे उनको आपस में और जानवरों से लड़ाया जाता था लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए। 81 एडी में कोलोसियम बना था, 100 दिन तक लगातार हर साल ग्लैडिएटर गेम्स ऑर्गेनाइज करे जाते थे, इतना कि दिन खत्म होने तक अगर 10 आते हैं तो एक या दो ही जिंदा बच्चे थे एंड शाम तक पूरा कोलोसियम खून से भर जाता था। माना जाता है कि 400 साल के समय तक में 4 लाख लोग और 10 लाख से ज्यादा जानवर मारे जा चुके थे। लेकिन कोलोसियम को सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बनवाया गया था, एक और बहुत बड़ा रीजन था सोशल कंट्रोल। कोलोसियम में ये तमाशा देखने के लिए आम जनता से पैसे नहीं लिए जाते थे, उनको ये एंटरटेनमेंट फ्री में मिलता था। लोग इसको लीडर्स की जेनरोसिटी मानते थे। एंटरटेनमेंट के चक्कर में लोगों का ध्यान एक्चुअल पॉलिटिकल मुद्दों से हट जाता था। कोलोसियम था एंटरटेनमेंट का मीडियम प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए, लोगों को कंट्रोल में रखने के लिए और रूलर की पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए। एंड ऐसे ही एंटरटेनमेंट के थ्रू प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश इंडिया में ब्रिटिशर्स ने करी थी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर इंडिया में ब्रिटिशर्स ने सेटअप करा था FAB, film administration board. इस बोर्ड का प्राइमरी काम यह था कि इंडियन फिल्म मेकर्स को लेकर ऐसी मूवीज बनाई जाएं जो आम जनता में वॉर सेंटिमेंट्स को प्रोपोगेट करें। ऐसी मूवीज और डॉक्यूमेंट्रीज बनती थी जिसमें तीन मैसेज बार बार डाले जाते थे। इंडियंस के डिवोशन वॉर एफर्ट की तरफ, एक्सेस पावर जो ब्रिटिशर्स के एनिमीज थे वॉर में उनकी ऑप्रेसिंग पावर का खतरा, और इंडियंस की जरूरत वॉर में वॉलंटियर करने के लिए। डॉक्टर कोटनिस की अमर कहानी, एक मूवी जिसमें 5 इंडियन डॉक्टर्स के रियल लाइफ एक्सपीरियंस डिपेक्ट करे जिन्होंने चाइना में मेडिकल हेल्प पहुंचाने के लिए वॉलंटियर करा था जापानीज इन्वेजन के टाइम पर। इस मूवी में इन डॉक्टर्स को बहुत ग्लोरीफाई करा गया और ये मैसेज भी भेजा गया कि इंडिया की ड्यूटी बनती है अपने नेबर दोस्तों की, अपने नेबर देशों की मदद करना, और ये कि इंडियंस को यूनाइट करके ब्रिटिशर्स के साथ उनकी तरफ से वॉर में लड़ना कितना जरूरी है। इसके अलावा arms from India, defence from India, the handyman और प्लेन्स ऑफ हिंदुस्तान जैसी और बहुत मूवीज उस दौरान बनी जिसका सोल पर्पस हिंदुस्तान में वॉर प्रोपोगेशन फैलाना था। लेकिन 1940s में ही उसी टाइम इंडिया के अंदर इंडिपेंडेंस की लहर दौड़ रही थी, इसलिए सारे फिल्म मेकर्स इसमें प्रोपोगेट नहीं करते थे। एंड इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद ऐसे बहुत सारे फिल्म मेकर्स सामने आए जिन्होंने अपने काम के थ्रू सोशल इंपैक्ट क्रिएट करा। फ्रांस ओस्टन की डायरेक्ट करी गई अछूत कन्या कास्ट डिस्क्रिमिनेशन पर बात करती थी। महबूब खान की डायरेक्ट करी गई मदर इंडिया नेशन के स्ट्रगल का सिंबल बन जाती है। वहीं फिर सत्यजीत रे की अपू ट्रिलोजी पैरेलल cinema को ग्लोबल स्टेज पर ले जाती है, जहां बहुत सारे नेशनल और इंटरनेशनल अवार्ड्स मिलते हैं और पैरेलल cinema को इंडिया में डेवलप होने का मौका मिलता है। ये सारी मूवीज रियलिटी पर बेस्ड थी और चलते हुए सोशल कल्चर, ट्रेंड्स और उसके इंपैक्ट को रिफ्लेक्ट करती थी। लेकिन फिर 1960।
खत्म होते होते इंडिया के पैरेलल Cinema को इंडिया का कमर्शियल Cinema ओवरटेक करने लगा। अलग अलग दौर में अलग अलग तरह की मूवीज चलने लगी। 1960s में जहां रोमांटिक मूवीज चलती थी, 70s और 80s में एंग्री यंग मैन का ट्रेंड चलने लगा, जो 90s में आते आते फैमिली सेंट्रिक फिल्म्स के ट्रेंड में बदल गया। फिर 2000s के बाद एक मल्टीट्यूड ऑफ जॉनर लोगों को देखने को मिले, जिसमें मसालेदार action, comedy, romance, biopics, religion, social taboos, patriotism, सब तरह की मूवीज देखने को मिली। लेकिन अब जब इंडियन Cinema इतना बड़ा एक इंडस्ट्री बन चुका है तो ये सवाल पूछना लाजमी है कि इतने सालों में Bollywood ने, Cinema ने इंडियंस पर क्या छाप छोड़ी है और जनता ने उसको इतनी आसानी से अपनाया क्यों है? कि इन मूवीज को देखकर जनता ने क्या अच्छा और क्या बुरा सीखा? और Bollywood के इस इंपैक्ट को इंडियन society पर जानने के लिए हम तीन बहुत इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट्स पर बात करने वाले हैं। साइकोसिनेमैटिक्स ये नाम दिया गया है उस स्टडी को जो समझाती है कि हमारा दिमाग कैसे प्रोसेस करता है मूवीज को, वो डिपेंड करता है कि किस तरह से उस मूवी को बनाया गया है। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं लैंग्वेज के इंपैक्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए। Bollywood में हमेशा से इंग्लिश लैंग्वेज बोलने वालों को मॉडर्निटी, एजुकेशन और सोफिस्टिकेशन से जोड़ा गया है और उसी चीज को हम जिंदगी में, असल जिंदगी में कल्चरली एसोसिएट करते हैं, जिसको कहते हैं कॉग्निटिव एसोसिएशन। 2012 में आई मूवी इंग्लिश विंग्लिश इसी आधार पर बनी थी कि श्रीदेवी का कैरेक्टर शशि डम और इलिटरेट है। उसकी बेटी और उसका पति दोनों उसका मजाक उड़ाते हैं और वो एम्बैरेस फील करती है कि उसको इंग्लिश नहीं आती। रिस्पेक्ट ना मिलने के कारण वो इंग्लिश सीखती है और उस जर्नी में उसके self worth का उसे पता चलता है, जिसके बाद उसके हस्बैंड और बेटी को रियलाइज होता है कि वो गलत थे। लेकिन गलती भी तभी रियलाइज होती है जब उसको इंग्लिश आ जाती है। ऑल्दो ये मूवी तो फिर भी एक बेहतर एग्जाम्पल है, लेकिन Bollywood में ना जाने कितने ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसमें इंग्लिश ना बोलने वाले इंसान को कभी अच्छी लाइट में नहीं दिखाया गया है।
We really appreciate you taking out time for us and uh, allowing me into your makeout room.
English बोलते हैं।
Uh, makeup.
अंग्रेजी भाषा और गोरे रंग को छोड़कर अगर किसी और चीज पर Bollywood ने सबसे ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट डाला है तो वो है शादियां। अगर तुमने अपने परिवार में या आसपास कहीं ये सुना है कि शादी में जितना भी खर्च करो कम है, तो उसके पीछे सबसे बड़ा जिम्मेदार Bollywood है।
पापा मेरी सुन लो, मैं शादी करूंगी तो करीना वाला डिजाइनर लहंगा पहन के करूंगी, वरना दूल्हे को टाटा बाय बाय कर दो।
और इसका असर अभी से नहीं, बहुत साल पहले नाइंटीज़ में तब से होना शुरू हो गया था जब ये मूवी आई थी।
दीदी तेरा देवर दीवाना।
मूवी में वेडिंग सेलिब्रेशन को बहुत जॉयफुल, ग्रैंड तरीके से बनाया गया था, दिखाया गया था। हर सीन में गाने और डांस की सुंदरता भरी हुई थी। एंड हम आपके हैं कौन के अलावा देवदास, विवाह, डीडीएलजे, बैंड बाजा बारात, अनु वेड्स मनु, टू स्टेट जैसी कितनी मूवीज ऐसी हैं जो शादी को ग्लैमराइज करती हैं। और हमारी society पर भी इसका असर देखने को मिलता है, जहां पर प्री वेडिंग शूट्स पहले एक सिंपल अफेयर होता था, अब एक फुल ब्लोन प्रोडक्शन की इंडस्ट्री है। फंक्शंस जैसे संगीत लड़के और लड़के वालों के बीच में एक डांस ऑफ की तरह है एंड वेडिंग सेरेमनीज कभी खुशी कभी गम जैसी लगती हैं। एंड नीडलेस टू से, उसी का हाथ है इस कल्चरल शिफ्ट में। मूवी में माधुरी दीक्षित का ब्राइडल फैशन, उनका outfit, jewellery and overall styling ने बेंचमार्क सेट कर दिया था इंस्पायरिंग ब्राइड्स के लिए। वही चीज सिमिलरली अनुष्का विराट की शादी में भी देखने के लिए मिली, जब दिल्ली का ब्राइडल मार्केट भर गया था ब्राइड्स की अनुष्का के सिमिलर लहंगे की डिमांड से। और फिर कुछ ही सालों में Bollywood ने ये ट्रेंड भी चेंज कर दिया जब रणवीर दीपिका की शादी हुई, तब फिर अचानक से ब्राइड सिंपलिस्टिक लुक्स के लिए जाने लगी एंड उस तरीके की डिमांड बढ़ गई। इसकी वजह से Bollywood के ग्रैंड सेलिब्रेशंस को देखते हुए शादियों में दुनिया जहां के रिलेटिव्स को बुलाया जाता है, उनकी खातिरदारी करी जाती है, जिसकी वजह से ऑब्वियसली खर्चा ज्यादा होता है। 2019 में हुए एक सर्वे के अकॉर्डिंग लोन एप्लीकेशंस जो आती हैं उसमें से 20% सिर्फ शादियों के लिए लोन लेने की होती है। फिर भी हम इंडियंस अपनी शादियों को इतना ग्रैंड दिखाने के लिए बिना मतलब का पैसा क्यों खर्च करते हैं? उसके पीछे दो रीजन हैं। पहला है अपना सोशल स्टेटस हाई दिखाना। इंडिया में Bollywood के इस इंपैक्ट की वजह से शादियों का सीजन एक जरिया बन गया है समाज में अपना सोशल रेपुटेशन और बढ़ाने के लिए, चाहे वो अरेंज्ड हो या लव मैरिज हो, दहेज का लेन देन हो, जोरों शोरों से सेलिब्रेशन हो, अच्छी मेहमान नवाजी हो, दूल्हे दुल्हन के वेडिंग के सेलिब्रेशन से ज्यादा शादी कई हद तक Bollywood की वजह से बाहर वालों को दिखाने के लिए करी जाती है। एंड ये मूवीज का इंपैक्ट सिर्फ उस वेडिंग सेरेमनी तक नहीं रहता, शादी के बाद होने वाली लाइफ पर भी दिखता है। दो दशकों से पहले Bollywood में इंडियन फैमिलीज का रिप्रेजेंटेशन कुछ इस तरह से दिखाया जाता था कि चाहे फैमिली में कितनी भी प्रॉब्लम्स हो, परेशानियां हो, बड़ी फैमिलीज में सब घर के मामा, ताऊ, चाचा लोग अच्छे से रहते हैं, अच्छे संस्कारों के साथ। इसके बावजूद कि बड़ी-बड़ी फैमिलीज में अंदर कितना भी फ्लॉज हो, डिस्कम्फर्ट हो, इससे फर्क नहीं पड़ता कि किस लेवल की डिसफंक्शनैलिटी हो, हर एक सदस्य को साथ रखा जाता है, एक यूनिट, एक फैमिली की तरह, which in the modern day is unfortunately a very difficult thing to do. लेकिन मूवीज जैसे बागबान, दिल धड़कने दो, गहराइयां, कभी अलविदा ना कहना लाइफ के उन एस्पेक्ट्स को एक्सप्लोर करती हैं इंडियन फैमिली के चेंजिंग dynamics में, जो पोर्ट्रे करती हैं डिसफंक्शनैलिटीज को इन दी फैमिली, चाहे वो जॉइंट हो या न्यूक्लियर हो, एंड कैसे उस डिसफंक्शनैलिटी को लोगों को बार-बार पीढ़ी दर पीढ़ी झेलना पड़ता है। एंड Bollywood का ये इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं इंडिया के कल्चरल डायनामिक को चेंज करने में बहुत इंपैक्टफुल रहा है। जैसे न्यूक्लियर फैमिलीज कुछ डेकेड्स पहले इंडिया के लिए एक नया कॉन्सेप्ट था जो अब नॉर्म बन चुका है, वैसे ही live in relationships, love marriages एक नया कॉन्सेप्ट था जो अब धीरे-धीरे नॉर्म बनता जा रहा है। डीडीएलजे, टू स्टेट्स, मैंने प्यार किया, कभी कभी जैसी मूवीज लव मैरिजेस को सिर्फ पॉजिटिवली नहीं दर्शाती, लेकिन कंपेलिंग स्टोरीज को ऑडियंस के साथ रेजोनेट भी कराती हैं। वहीं लव मैरिजेस के साथ live in relationship, casual relationship, hookup culture भी नॉर्मलाइज होते जा रहा है, which otherwise earlier was considered taboo. Salaam Namaste, Luka Chuppi, Shuddh Desi romance, प्यार का पंचनामा, ओके जानू जैसी मूवीज मॉडर्न रिलेशनशिप्स पर एक लाइट थ्रो करती है। इवन दो इंडिया की पॉपुलेशन दुनिया में सबसे ज्यादा है, लेकिन प्यार मोहब्बत जैसी चीजें इंडिया में लोगों को पर्दे के पीछे ही मंजूर हैं, पर शायद पर्दे के बाहर होनी भी नहीं चाहिए। लेकिन Bollywood का पब्लिक रोमांस को नॉर्मलाइज करने में या फिर कोशिश करने में बहुत बड़ा हाथ है, और उसको नॉर्मलाइज करने की कोशिश करने का तरीका भी बहुत अब्सर्ड सा रहा है।
भरी बरसात में।
पहले Bollywood में जहाँ गानों में ये केमिस्ट्री और क्लोजनेस दिखाई जाती थी, धीरे धीरे उसको नॉर्मलाइज करके मूवीज के प्लॉट्स में इनकॉर्पोरेट कर जाने लगा है। कभी कभी तो लगता है कि जबरदस्ती ऐसे इंटीमेट वल्गर सीन्स ऐड कर रहे हैं, चाहे उसका मूवी के अंदर कोई इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस काम हो या ना हो। खासकर Bollywood की मुश्किल ही कोई ऐसी मूवी होगी जिसमें कॉलेज के अंदर रोमांस ना दिखाया हो। Bollywood का बहुत बड़ा रोल है इस चीज में कि students often have this view कि कॉलेज स्टार्ट होते ही मौज मस्ती चालू होगी, क्योंकि मूवीज में ऐसा दिखाया जाता है कि सब हंसते गाते नाचते रहते हैं कैंपस में, पढ़ाई छोड़कर सब करते हैं। And public display of affection की बात करें तो 2017 में एक केस राइज करता है जब केरला के स्कूल में लड़के ने लड़की को स्कूल इवेंट जीतने पर सबके सामने लंबा हग दे दिया, जिसकी वजह से स्कूल ने उसको सस्पेंड कर दिया क्योंकि वो स्कूल की मोरालिटी के अगेंस्ट था। इनफैक्ट ये मैटर जब हाई कोर्ट पहुंचा तो केरला हाई कोर्ट भी स्कूल के सपोर्ट में खड़ा था। बाद में वो सस्पेंशन हटा तो दिया गया, मगर ये दर्शाता है कि थॉट्स और रियलिटी में, कल्चर और स्क्रीन में कितना फर्क है और इसमें मूवीज का कितना बड़ा रोल रहा है। एंड Bollywood का इंपैक्ट ये शादी, प्रेफरेंस ऑफ कलर, रोमांस वगैरह से छोड़कर violence and portrayal of heroes में भी बहुत है। शोले, राउडी राठौर, दबंग, सिंघम जैसी मूवीज एक स्लो ट्रांसफॉर्मेशन ला रही हैं ऑडियंस के दिमाग में एक हीरो की इमेज को लेकर। Sholay is the classic example of this genre and this impact. And in movies का इंपैक्ट सिर्फ ऑडियंसेस पर नहीं, एक्टर्स पर भी पड़ जाता है। 1994 में आई बैंडिट क्वीन, जिसको शेखर कपूर ने डायरेक्ट करा था, उसमें इतना वायलेंस था कि लीड एक्ट्रेस सीमा बिस्वास को छह महीने लग जाते हैं वापस नॉर्मल होने में। इस अग्रेशन और फॉल्स पोर्ट्रेयल ऑफ हीरोइज्म के चक्कर में कई लोग मानते हैं कि मेजॉरिटी जनता उतना अफेक्ट नहीं होती, लेकिन कुछ स्टडीज ये मानती हैं कि वायलेंट पोर्ट्रेयल एक्चुअली रिजल्ट करती हैं वायलेंट बिहेवियर में, एंड इनफैक्ट लोगों को, क्रिमिनल्स को आइडियाज देती हैं, नए तरीके देती हैं क्राइम्स कमिट करने के, जैसा अश्विनी कश्यप के केस में देखने को मिला था। एंड उसी फॉल्स पोर्ट्रेयल के बीच में Bollywood टॉक्सिकेंट्स की कंजम्पशन को भी बहुत ग्लोरीफाई करता है। अल्कोहल एंड स्मोकिंग को हमेशा से एक स्टाइलिस्टिक एलिमेंट की तरह दिखाया गया है। अल्कोहल को गम से उभरने के लिए या फिर सिगरेट स्मोक करना कूल कैरेक्टर बनाने के लिए।
उसकी डोली उठी, अपन अपन उधर ही खड़ा था, लेकिन वो अपन को नहीं देखी। वो रात अपन दो बजे तक पिया।
आप चाहे लव लाइफ में परेशान हो या प्रोफेशनल लाइफ में परेशान हो, आप दारू पियोगे और आप ठीक हो जाओगे। और ऐसा भी ऑब्जर्व किया गया है कि जो यंग लोग मूवीज देखते हैं वो कैरेक्टर्स को इमिटेट करने के लिए ड्रिंक और स्मोक करना शुरू कर देते हैं ताकि वो कूल दिख सके। इंडिया में टीनेजर्स अक्सर 15-16 साल की उम्र से ड्रिंक और स्मोक करना शुरू कर देते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में खुद को ऊपर दिखाने के लिए। एंड एक स्टडी के अकॉर्डिंग बच्चों के ड्रिंक करने की पॉसिबिलिटी तीन गुना तक बढ़ जाती है अगर उसको Bollywood मूवीज दिखाए जाए। वहीं फिर दूसरी स्टडी में 517 टीनेजर्स में 15% ऐसे थे जिन्होंने मूवी कैरेक्टर को इमिटेट करने के लिए स्मोक या ड्रिंक करा था। वहीं Bollywood और मूवीज के women empowerment करने के तरीके को भी यहां क्वेश्चन करा जा सकता है कि Bollywood में इंडिपेंडेंट वुमेन अक्सर स्मोक और ड्रिंक करती हैं। वहीं Bollywood के women empowerment में एक तरफ आपको इंस्पिरेशनल मूवीज दिखती हैं जैसे चक दे इंडिया, मैरी कॉम, पर दूसरी तरफ मेजॉरिटी ऑफ पोर्ट्रेयल्स में एक इंडिपेंडेंट वुमेन को अक्सर स्मोक और ड्रिंक करते हुए ही दिखाया जाता है। And in Bollywood there is hardly any celebration without alcohol. जबकि I am sure real life में मेजॉरिटी लोगों के साथ ऐसा नहीं है, पर Bollywood movies for some reason इसी एस्पेक्ट को ग्लोरीफाई और लोगों को दिखाती हैं।
अब जो एग्जाम्पल मैंने दिए वैसे और एग्जाम्पल तुम आए दिन न्यूज में, सोशल मीडिया डिस्कशन में पढ़ते रहते हो एंड इसी की वजह से एक बहुत बड़ी डिबेट है जिसके बारे में हम बात करेंगे। क्योंकि एंटरटेनमेंट जब सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं होता ना, उससे जुड़ा कोई मैसेज होता है तो हमेशा एक डिबेट सामने आती है, हमेशा दो पक्ष सामने आते हैं। एक तरफ है वो लोग जो मानते हैं कि मूवी सिर्फ वो दिखा रही है जो समाज में एग्जिस्ट करता है, जैसे एनिमल मूवी पर ये क्वेश्चन उठाए गए कि इसकी वजह से समाज में लोगों की मेंटेलिटी बिगड़ेगी, तो मेकर्स की तरफ से ये बोला गया कि मूवी की कहानी तो पूरी फिक्शनल है, अगर इसको देखकर कोई इंस्पायर होता है तो वो उस इंसान की निजी परेशानी है, इसमें मूवी की कोई जिम्मेदारी नहीं है, it's fiction, it is a representation of society.
But Pachi, like, of course, there is a very healthy conversation that has started about toxic masculinity also, which is a great thing because cinema, at least, there starts a conversation. अगर कुछ गलत है, अगर आप दिखाओगे नहीं कि गलत है, and unless a conversation starts in society, we will never realize it.
वहीं दूसरी तरफ ये बोला जाता है कि जब Bollywood नॉर्मल लाइफ के ट्रेंड्स को ग्लोरीफाई करता है, एग्जैजरेट करता है, एंड क्योंकि वो इतने लोगों तक एक साथ पहुंच सकता है, उसकी वजह से कल्चरल चेंज शुरू होता है, एक इंपैक्ट शुरू होता है जो कई मायनों में कभी-कभार नेगेटिव भी हो जाता है। एंड हिस्टोरिकली जैसे हमने बात करी, entertainment has been a very powerful medium for cultural transformation. ये नए आइडियाज, वैल्यूज, पर्सपेक्टिव इंट्रोड्यूस कर सकती है लोगों को एक नए फ्रेश और मोर एक्सेसिबल तरीके से। जैसे अक्षय कुमार की मूवी पैडमैन, जो कि इंस्पायर्ड है अरुणाचलम मुरुगनाथम की रियल लाइफ से, जिसने low cost sanitary pad making machine बनाई रूरल वुमेन के लिए। अक्षय कुमार ने पैडमैन के एसोसिएशन में एक सोशल चेंज कैंपेन भी चलाया 18 टू 82, जिसका एम था 18% से 82% तक सैनिटरी नैपकिन के यूज को बढ़ाने का। ये कितना इफेक्टिव रहा है इसके पीछे तो कोई डेटा नहीं है, लेकिन there are enough news articles, enough individual reports कि इस एक मूवी की वजह से क्या सोशल चेंज आया है एंड वुमेन की लाइफ कैसे पॉजिटिवली इंपैक्ट हुई है। Although entertainment is an effective tool to communicate an impactful message, लेकिन ड्रामा बन जाने में भी इसको ज्यादा देर नहीं लगती है। जैसे मूवीज की तरह सीरियल्स, डेली सोप्स के थ्रू भी सोशल मैसेज फैलाने की कोशिश करी जाती है। जब बालिका वधू और ससुराल सिमर का जैसे सीरियल्स देश की सेंसिटिव सोशल प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए बनाए गए थे तो काफी women empowerment की बात हुई थी, लेकिन कब में वो टिपिकल सास बहू ड्रामा और नागिन का खेल बन गए लोगों को पता ही नहीं चला। उसके साथ ये एंटरटेनमेंट का प्रोपेगेंडा बन जाए उसका भी लोगों को पता नहीं चलता। नैरेटिव ट्रांसपोर्टेशन, इसका मतलब यह है कि जब हम मूवी के शो के नैरेटिव में खोए हुए होते हैं तो व्यूअर को एक फिक्शनल मूवी या शो के वर्ल्ड में ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है, जहां वो ज्यादा ओपन होते हैं एक्सेप्ट करने के लिए जो भी मैसेज मूवी में दिखाया जा रहा है। इस बात का इस्तेमाल काफी बार रिलीजियस बिलीफ्स को चैलेंज करने में करा जाता है। जैसे ओ माय गॉड और पीके जैसी मूवीज माना जाती हैं कि लोगों को भक्ति, पर्टिकुलरली हिंदुइज्म की प्रैक्टिसेस को नेगेटिव लाइफ में दिखाने के लिए बनाई गई थी। एंड ये भी ऑब्वियस है कि ऐसी इमेजरी देखने के बाद लोगों के सेंटिमेंट हर्ट होंगे और गुस्सा भी आएगा। उसी की वजह से ये भी देखा गया है कि ऐसी मूवीज, ऐसे पोर्ट्रेयल्स की वजह से यंग जनरेशन को अपने रिलीजियस प्रैक्टिसेस, अपने कल्चर को एक्सेप्ट करना, उसको बिलीव करना अनकूल लगने लगता है। बट फिर कुछ ही सालों बाद ये सेम नैरेटिव किसी और रिलीजन के लिए देखने को मिलता है। जब कश्मीर फाइल्स और केरला स्टोरी जैसी मूवीज ने दूसरे रिलीजन के अंदर लोगों ने क्या करा क्या अट्रॉसिटीज करी, उसको लाइट में लाया था, जिसकी वजह से जनरल पब्लिक में एक नेगेटिव सेंटिमेंट फैलता है। अब Bollywood तो मूवीज बनाना बंद नहीं करेगा, तो नेचुरली तुम्हारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल ये आता है कि कैसे देखा जाए और समझा जाए इस एंटरटेनमेंट को। नाउ इट माइट सीम कि Bollywood का, मूवीज का काफी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है जनता पर, उनके माइंडसेट पर, लेकिन पिछले दो सालों में कंटेंट सुधरा है और उसका पॉजिटिव इंपैक्ट भी देखने को मिला है। जहां पहले सिर्फ एक्टर्स को मसालेदार एक्शन, लव, कॉमेडी टाइप्स में देखने को मिलता था, वहीं 2010 में बहुत सारी मूवीज ने सोशल इंपैक्ट भी क्रिएट करा है। थ्री इडियट्स, छिछोरे जैसी मूवीज ने इंडियन एजुकेशन कल्चर पर बात करी है, वहीं मैरी कॉम और दंगल जैसी मूवीज ने विमेन के सामने वो कहानियां लाकर दी हैं जिनकी वजह से ओवर द ईयर्स स्पोर्ट्स और बाकी एवेन्यूज में लड़कियों का पार्टिसिपेशन सिग्निफिकेंटली बढ़ गया है। उसके साथ ही आयुष्मान खुराना जैसे एक्टर्स का, इन मूवीज को बनाने वाले क्रिएटर्स का बहुत बड़ा रोल रहा है मैनहुड, उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स को नॉर्मलाइज करने के लिए। बाला, विकी डोनर, शुभ मंगल सावधान, आर्टिकल 15 ऐसे कुछ बहुत अच्छे एग्जांपल्स हैं। तो कंक्लूजन इतना सा है कि ना cinema कहीं जाने वाला है ना उनको देखने वाली जनता। लेकिन हिस्टोरिकली ये देखा गया है कि cinema हमेशा लोगों की प्रेफरेंसेस पर चलता है। There is a reason why star culture prevails in India. अगर किसी स्टार की चार बुरी मूवीज उस स्टार की पावर की वजह से बैक टू बैक चलेंगे तो तुम्हें ऐसे ही चार और मूवीज देखने को मिलेंगी, विच सिंपली मींस कि अगर लोगों के प्रेफरेंसेस ठीक होंगे तो तुम्हें अच्छी मूवीज ही देखने को मिलेंगी। अब वो प्रेफरेंसेस कैसे चेंज हुए हैं, लोगों को क्या देखना पसंद है क्या नहीं है, उसकी बात कभी और करेंगे। तो मुझे ये बताओ, तुम Bollywood के इंपैक्ट पे, तुम्हारे ऊपर Bollywood का क्या इंपैक्ट पड़ा है उसके बारे में क्या सोचते हो? यहाँ तक आए हो तो यूट्यूब एल्गोरिथम कहता है कि ये video तुम्हें बहुत अच्छी लगेगी। हाँ, पूरी प्लेलिस्ट है ऐसी और वीडियोस की। video लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, and I will see you in the next one. Goodbye.